ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। हे ईश्वर, हम यह पठन पाठन आपको प्राप्त करने और कराने के लिए साधन के रूप में करने जा रहे हैं। इस कर्म को और इसके कर्म फल को भी आपको अर्पित करते हैं। ओम शांति शांति शांति। सबको सादर नमस्ते जी। हमारा ईशोपनिषद का व्याख्यान चल रहा था, जिसमें हम तीन श्लोक तक व्याख्या किए थे। आज चौथा मंत्र आ रहा है। पहले मंत्र पढ़ेंगे, फिर व्याख्या करेंगे। एक बार मैं बोलूँगा, एक बार आप बोलेंगे। ओम अनैजदेकं मनसो जवीयो। बोलिए।
अनेजदेकं मनसो जवीयो।
नैनद्देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षात्।
नैनद्देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षत्।
तद्धावतो ज्ञानत्येति।
तद्धावतो ज्ञानत्येति।
तिष्ठत्तस्मिन्नपो मातरिष्वा दधाति।
तिष्ठत्तस्मिन् मातरिष्वा
तिष्ठत्तस्मिन्नपो मातरिष्वा दधाति।
तिष्ठत्तस्मिन्नपो मातरिष्वा दधाति।
ॐ अनेजदेकं मनसो जवीयो।
ॐ अनेजदेकं मनसो जवीयो।
नैनद्देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षात्।
नैनद्देवा आप्नुवन् पूर्वमर्षत्।
तद्धावतो ज्ञानत्येति।
तद्धावतो ज्ञानत्येति।
तिष्ठत्तस्मिन्नपो मातरिष्वा दधाति।
तस्मिन्नपो मातरिश्वा दधाति।
इस मंत्र में क्या कहा कि हे परम पिता परमात्मा, आप अनेजत एकम और मनसो जवियो हैं। इसका अर्थ क्या हुआ कि हे प्रभु, आप अनेजत, कभी भी हिलते डुलते नहीं हैं, चलायमान नहीं होते हैं, आप में कोई कंपन नहीं होता है, आप में कोई गति नहीं होती है, और एकम, आप एक ही हैं। ठीक है, अनेजत और एकम, कि हे परमात्मा आप अनेजत हैं और एकम हैं। तो अनेजत माने जो कांपता नहीं है, एज्री कंपने धातु से बनता है, और, और भी आगे भी आता है तद इजति तत् न इजति, ये उसी से बनता है, एज्री कंपने धातु है, इसमें अलग गया तो अनएजत, वो कांपता नहीं है, चलता नहीं है, फिरता नहीं है, दौड़ता नहीं है, भागता नहीं है, सदा एक रस सर्वत्र स्थिर रहता है, एक ही है वो। ठीक है। और मनसो जविवो, जवियो मन की गति से भी और तेज है। ठीक है, जैसे बोलते हैं ना, जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, ये बात सुनिए अपने, बोलते हैं ना, जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। तो जहां सूर्य किरण नहीं पहुंचती हैं वहां पर भी कवि पहुंच जाता है। अर्थात उसका जो आलंकारिक वर्णन है वो कोई भी विषय का कर सकता है, कोई विषय कोई वस्तु उसके लिए अछूता नहीं है, है ना। तो ऐसे परम पिता परमात्मा हम जिसके विषय में मन में भी सोचते हैं, वो हम सोचते हैं अमेरिका के विषय में, ठीक है, हम सोचते हैं दिल्ली विषय में कि दिल्ली में इंडिया गेट है, कुतुब मीनार है, लाल किला है। हमारे सोचने के पहले से ही परमात्मा वहाँ विद्यमान है, है ना। जब हम मन के माध्यम से वहाँ पहुँचे या पहुँचते हैं, उसके पहले ही वहाँ पर वो पहुँचा हुआ है। इसलिए कहा मनसो जवियो, जो मन की गति से भी और अधिक वेग वाला है। जवीयः माने अधिक वेग वाला, मनसः जवीयः जो मन से भी अधिक और गति वाला है, वेग वाला है। और ऐसे परमात्मा को कहा न एन देवा आपनुवन, ऐसे परमात्मा को न देवा आपनुवन, जो इंद्रियां हैं, देवा अर्थात इंद्रियां, न आपनुवन प्राप्त नहीं कर सकती हैं।
ठीक है, तो इंद्रियों से हम परमात्मा को जान नहीं सकते। इसलिए प्रार्थना है कि हे प्रभु, आपको हम इंद्रियों से तो प्राप्त नहीं कर सकते हैं, तो आत्मा के माध्यम से आपका ज्ञान कर सकते हैं। तो हमें आत्मा के माध्यम से आपका ज्ञान करा दीजिए। तो यह है न एन देवा आपनुवन, कि जो परमपिता परमात्मा है उसको ये इंद्रियां प्राप्त नहीं कर सकती। और पूर्वम एसत, यह पहले ही अरसत सब जगह पहुंचा हुआ है, मौजूद है सब जगह। तो ऐसे सर्वत्र विद्यमान, पूर्वतः विद्यमान परमात्मा को हम आँखों से देख नहीं सकते हैं, हाथ से उसको छू भी नहीं सकते हैं। इसलिए तो हम बोलते हैं ना, उसमें एक पंक्ति आती है आरती में, क्या पंक्ति आती है राजकुमार जी? तुम हो एक गोचर सबके प्राणपति, ओ स्वामी सबके प्राणपति, किस विध मिलूं दयामय, किस विध मिलूं दयामय, दीजे यह सुमति। ओम जय जगदीश हरे। तो क्या कहा इसमें? तुम हो एक अगोचर, कि आप अगोचर हो। यहाँ भी एक का देखो, तुम हो एक अगोचर, यहाँ पर बनते कहा ना अनिजत एकम, परमात्मा एक है। यहाँ भी आरती भी गाते हैं तो परमात्मा एक कह रहे हैं। और अगोचर जो इंद्रियों से गोचर नहीं है, माने इंद्रियों से वो जाना नहीं जा सकता है, सबके प्राणपति। तो कैसे करके मिले हैं परमात्मा, आप ही हमको उपाय बताइए। दीजिए यह सुमति, ऐसी सुंदर मति, अर्थात प्रज्ञा बुद्धि प्रदान करिए, जिससे आपकी हम अनुभूति कर सकें, कर सकें। विवेक वैराग्यमय बुद्धि प्रदान करिए। तो ये परमात्मा का स्वरूप यहाँ पर बताया गया है। फिर कहा है तद्धावतः, वह दौड़ते हुए अन्यान अत्येति, दूसरों को लांघ जाता है, पीछे छोड़ देता है।
तद धावतः, धावतः माने दौड़ते हुए, तो धावते हुए दूसरों को, जो भी लोग भाग भाग के दौड़ रहे हैं, ये दौड़ दौड़ के भाग रहे हैं, मतलब जैसे ये जाते हैं हवाई जहाज में, ठीक है, रॉकेट में भी चले जाओ, तो जितने भी ये गतिमान वेगवान वायुयान हैं, इनको भी वो परमात्मा पीछे छोड़ देता है। जहाँ से हम ये जहाँ हम पहुँचना चाहेंगे रॉकेट के माध्यम से, वो तो उसके पहले वहाँ पहुँचा हुआ है। तो जितने भी दौड़ते हुए भागते हुए पदार्थ हैं, इन सबको परमात्मा पीछे छोड़ देता है, उनसे आगे वहाँ पहुँच जाता है। तो एक तो अर्थ ये हुआ। दूसरा अर्थ जो यहाँ पर किया गया है धावतः का, स्वामी दयानंद क्या अर्थ करते हैं कि वह विषयों की ओर गिरते हुए, विषयों की ओर गिरते हुए, धावतः विषयों की ओर गिरते हुए और आत्मा के स्वरूप से विलक्षण मन वाणी आदि इंद्रियों का अति अति उल्लंघन कर जाता है। देखो, तो अगर हम मन से इंद्रियों से विषयों की ओर गिरेंगे, अर्थात विषय भोगों में आसक्ति रखेंगे, तो परमात्मा हमको पीछे छोड़ देगा, हम उसको प्राप्त नहीं कर पाएंगे। ये तात्पर्य है। तो याद रखिए, जब तक आपके मन में विषयों से सुख लेने की इच्छा है, तब तक आपको ईश्वर का सुख नहीं मिल सकता है। ये नियम है। जब तक सांसारिक सुखों की इच्छा बनी हुई है, तब तक ईश्वरीय सुख की प्राप्ति असंभव है। इसलिए विषयों से वैराग्य उत्पन्न करें, संसार से वैराग्य उत्पन्न करें। तो जो परम पिता परमात्मा कैसा है, जीवात्मा को भी धारण करने वाला है, सबके कर्मों को धारण करने वाला है, ठीक है, माने सबका आधार है। तो सभी जीवात्माओं का भी आधार है, ये वायु जल और संसारस्थ सब पदार्थों का आधार है। तो ऐसे मातरिस्वा दधाति, जीवात्मा को भी वो धारण करता है, जलों को भी धारण करता है। अपह माने जल भी, अपह माने कर्म भी। तो इन सबको धारण करने वाला एक तो जीवात्मा भी है, जीवात्मा भी कर्मों को धारण करता है और शक्ति कहाँ से प्राप्त करता है? परमात्मा से। तो वो जो परम पिता परमात्मा है, जीव तुल्य नहीं, वायु तुल्य जीव को, उसके कर्म को सबको धारण करता है। और मातृस्वा माने अंतरिक्ष में प्राणों को धारण करने वाले वायु के तुल्य जीव को अथवा उसके कर्म को, क्रिया को धारण करता है। ऐसा वो परम पिता परमात्मा है। तो मातृस्वा माने जीवात्मा, ठीक है, जो कैसा है मातृस्वा, अंतरिक्ष में भी प्राणों को धारण करता है और वायु के तुल्य है, ऐसे जीवात्मा को परमात्मा ही धारण करता है। और जो जीवात्मा स्वयं कर्मों को धारण करता है, जीवात्मा भी तो कर्मों को धारण करता है ना, कर्म करता है, तो परमात्मा ऐसे जीवात्मा को भी धारण कर रहा है जो कि कर्मों को धारण करने वाला जीव है। तो सार क्या निकला कि परमात्मा कहीं गति नहीं करता, कहीं चलता फिरता नहीं है, कंपन नहीं करता है, वो एक ही है। दो चार पाँच दस ईश्वर नहीं होते, एक ही है। इसलिए वेद में कहा है न द्वितीयो न तृतीयो न चतुर्थो न पंचमो, ऐसे करते करते दस तक गिनती बता दी। न अष्टमः न नवमः न दसमः न प्युच्यते, वो आठ नौ दस भी कहा नहीं जाता है। तो स एक एव, वो एक ही है, एक वृदेव, एक ही है, एक ही है कह दिया। दो चार पाँच दस ईश्वर नहीं होते। तो जो दस अवतार की कल्पना करते हैं वो इससे वो बात कट जाती है कि ईश्वर दस अवतार वाला नहीं है। मत्स्य होता है, मत्स्य अवतार है, और कच्छप अवतार, वराह अवतार, <coughs> नृसिंह अवतार, वामन अवतार, है ना, राम का अवतार, कृष्ण अवतार, परशुराम को भी एक अवतार मान लेते हैं, बुद्ध को भी एक अवतार मानते हैं। तो ये सब अवतार वेद में सिद्ध नहीं है, वेद के विपरीत ये मान्यता है। परमात्मा तो एक ही है भाई, एक सद्विप्रा बहुधा वदंती, इसलिए कहा गया है कि परमात्मा एक ही है, उसको विद्वान गण अनेक नामों से पुकारते हैं, कहते हैं। इसलिए कहा अनेजत और एकम, एक ही है, कहीं जाना नहीं करता। <coughs> बताओ, रामचंद्र गए थे ना वनवास, अयोध्या से वनवास गए थे, तो अयोध्या खाली, और उनके वियोग से ही उनके पिता दशरथ जी की मृत्यु हुई थी। तो जब वनवास चले गए वो अयोध्या में नहीं थे, मतलब वो एक देशी हुए, एक स्थान में रहते थे, लेकिन परमात्मा तो ऐसा नहीं है, वो तो सर्वदेशी है, सर्वत्र व्यापक है। और वो कहाँ जाएगा? वो वो जाना आना कहीं नहीं कर सकता। तो इसलिए कोई व्यक्ति परमात्मा नहीं हो सकता है। परमात्मा एक ही है और वो निराकार है। तो ऐसे परमात्मा को वे इंद्रियाँ प्राप्त नहीं कर सकती हैं। ठीक है जी? क्यों नहीं कर सकती हैं? क्योंकि उसका कोई रूप नहीं है, रंग नहीं है, आकार नहीं है, न उसको पकड़ सकते हैं, न परिजग्रभत, ये भी आता है ना भाई, उसको हाथों से पकड़ नहीं सकते। तो याद रखिए, परमात्मा एक निराकार तत्व है, वस्तु तो है, निराकार चेतन वस्तु है। तो परमात्मा एक निराकार चेतन तत्व है, वस्तु है, लेकिन संघात नहीं है। समझे? परमात्मा कोई संघात नहीं है। संघात माने अनेक पदार्थों से मिलकर बनने वाला पदार्थ। जैसे शरीर, ये संघात पदार्थ है, ये मकान संघात पदार्थ है, संसार संघात है। ऐसे परमात्मा कोई संघात पदार्थ नहीं है। जो जीवात्मा है, ये भी कोई संघात पदार्थ नहीं है, याद रखिए। जीवात्मा परमात्मा दोनों संघात नहीं है, शरीर संघात है। तो परमात्मा इन सबसे पृथक है, हिलने डुलने वाला नहीं है और सर्वत्र व्यापक है, सबके मन में भी रहने वाला है और मन से भी और गतिमान है। तो ये यहाँ पर आलंकारिक वर्णन किया गया है। तो एक अर्थ ये इसमें आई, आया बात इसमें, जो इंद्रियाँ विषयों की ओर दौड़ती हैं, है ना, तद धावत, ये इंद्रियों के लिए स्वामी दयानंद अर्थ किया है कि जो इंद्रियाँ विषयों की ओर भागती रहेंगी, तो जब तक विषयों की ओर दौड़ लगी हुई है तो आप परमात्मा से दूर है। ठीक है, इसीलिए वैराग्य की अपेक्षा है, आवश्यकता है। जब तक वैराग्य नहीं होगा समाधि लगने वाली नहीं है, और बिना समाधि के ईश्वर की अनुभूति नहीं होगी, बिना उसका साक्षात्कार किए सभी क्लेश नहीं मिट-, मिटेंगे। तो क्लेश को हटाओ तो मोक्ष होगा। तो इसके लिए वैराग्य बढ़ाओ, जो संसार के विषय हैं उन, उनमें आसक्ति को नष्ट करो और परमात्मा में प्रीति को, भक्ति को बढ़ाओ। परमात्मा के सच्चे स्वरूप को समझो, जानो।
और उसके अनुकूल व्यवहार करो, तो आप ये संसार के आवागमन चक्र से मुक्त हो सकते हैं, मोक्ष पद को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आज के मंत्र का सार हुआ कि परमात्मा के स्वरूप को समझें और जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाएं तत्व ज्ञान के माध्यम से। ओम शांति, ओम शम। सबको सादर नमस्ते जी।